किस की आवाज है? कौन गरज रहा? और आप उनको पना दे रहें अपनी पाकी में, ऐसे शक को तो निकाल कर फेकना चाहिए था, जिसने खवातीन की जड़ दूदी उनको दबाया लीज था वो. हुकुमत से आख में आख मिलाने वाला है. मैं थे ब क्रिधस में अचिक को तूभ यगरी तूदी जड़ा है, कि आख में तो आख में आख माशनी यहाद से गलव आख में पाकी ममिला मजलूम की आह बयान करने बाद आप हिंदुस्तान के नेशनलिजम पर बरोसा करते हैं या हिंदुट्वा के नजरे बरोसा करते हैं जो लोग मर गए मक्का मजवित में उनके ख़ब अपील लें करते हैं यह आपकी देशागर्दी की पालिसी है चंदर्चुट कमिशन की रिपोर्ट ने जिस पर परजोरी का इल्दाम लगाया आपने उसको भारणत ना दिया यह आपकी महपत है पंडी जी रापोजाशी माडम यह एक चनूल है दलितों से महपत के इतने बड़े-बड़े दावे किये जा रहे हैं मगर जिस जजज ने S.C.S.D. आइक के खिलाफ जज्जमेंट दिया आपकी सरकार ने उसको N.G.D. का चेरेंट मनाया और आप में इती हिम्मत ने एक ओर्डिनेंस जारी कर सके क्या आप कांग्रेस मुप चाहते हैं या मुसल्मान दलित मुद्भारत चाहते हैं या आपकी फालिसी दे खौफ का एक माहौल पैदा कर दी गया मुल्क में नफरतों की दिवारों को ठादिया गया ये हुकूमत जबर, तशद्दोत और खौफ पैदा करें ये एक जज़बा है मुसल्मानों को अब किसी मुसल्मान सदर जमूरिया की हर्गिस ज़रूत नहीं है ये सदर जमूरिया के होदेश हमको फाइदा होने वाला नहीं है हमको एक चप्राशी की नौकरी नहीं मिल सकती खिलोने जयकर जिसी शायर में बड़ा अच्छा का असर यहां पर कि समन्नाओं में उल्जा आ गया हूँ खिलोने जयकर दिल बहला आ गया हूँ ये एक जमूरिय जद्द जहत है